गाइस नमस्कार, मैं आर के मिश्रा। एक अपडेट आज आप लोगों को दूंगा, हालांकि मैंने इस पे पहले भी हमारी टीम ने एफर्ट दिया था। तो आज बात करेंगे यार कि OSSC JE को लेकर के बहुत सारे एलिजिबिलिटी कंफ्यूजन्स हैं और कब से फॉर्म स्टार्ट किया जाएगा, क्या सैलरी स्ट्रक्चर होगा, क्या रिक्रूटमेंट प्रोसेस होगा और कैसे आप इसकी तैयारी कर सकते हैं टेक्निकल और नॉन टेक्निकल की, तो जानने की कोशिश करते। तो देखिए, सबसे पहले तो एप्लीकेशंस 11 नवंबर से शुरू होगा, अभी शुरू नहीं हुआ है। एप्लीकेशंस हमारा 10 दिसंबर तक जाएगा, लेकिन नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें तो बहुत ज़्यादा वैकेंसी है। बेसिकली अगर बात किया जाए जूनियर इंजीनियर की 1008 पोस्ट है। तो यहाँ पे सबसे बड़ी बात क्या है कि देखिएगा इन इन डिपार्टमेंट्स में आपको पोस्ट देखने को मिलेगा। लेकिन सबसे ज़्यादा जो कंफ्यूजन मेरा इस वीडियो बनाने का यही है, क्या अदर स्टेट के लोग भर सकते हैं या इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। सिंपली देखिएगा आप यहाँ ये वैकेंसी पर्टिकुलर उड़ीसा के लोगों के लिए है, मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि देखो यहाँ पे इन्होंने डायरेक्ट इनडायरेक्ट ये बोल दिया, पूरा का पूरा सिविल के लिए वैकेंसी है। मैं आपको ये भी बता दे रहा हूँ, जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं सब सिविल के लिए है। एज लिमिट 21 से लेकर 28 साल। देखिए डिप्लोमा देते हुए ज्यादातर से डिप्लोमा वाले में 18 साल होता है, लेकिन इन्होंने 21 साल दिया है और सिर्फ सिर्फ उड़ीसा के लोगों के लिए है। तो यहाँ पे तीन फेज में एग्जामिनेशन होगा, प्री होगा, मेंस होगा और सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन होगा। सैलरी स्ट्रक्चर एज SSC JE, तो जितने उड़ीसा के लोग हैं SSC JE में लगता है कि कंपटीशन टफ है, आप अपने पर्टिकुलर स्टेट की वैकेंसी को आ, कवर करके आप अपनी सरकारी जॉब को सुनिश्चित करना चाहते हैं स्टेट में ही, तो गोल्डन चांस है उड़ीसा के छात्रों के लिए। अगेन तो बाकी अदर स्टेट के लोग इस वैकेंसी को आप स्किप कर सकते हैं, एग्जिट कर सकते हैं। और ये कुछ कॉमन एफएक्यू हैं, मैं आप लोगों को शेयर करना चाहता हूं, तो ये आप देख लीजिएगा। सवाल आप लोगों के मन में हो रहा होगा कि सर इसके सिलेबस क्या है। देखिए अगर आप इनके ऑफिशियल नोटिफिकेशंस पे जब जाओगे तो पूरा का पूरा पीडीएफ आपको मिल जाएगा और आप यहां से बहुत सारी जानकारी बहुत आसानी से एग्जिट कर सकते हैं, मैं आपको बता रहा हूं, है ना। तो जब आप जाओगे तो यहाँ पे देखिएगा बहुत सारे इंफॉर्मेशन यहाँ पे पड़े हुए हैं, आप देख सकते हैं। तो देखो बेसिकली यहाँ पे अगर क्वेश्चंस वगैरह की बात किया जाए तो देखिएगा ये पूरा का पूरा है। प्री एग्जामिनेशंस 150 मार्क्स के होंगे, 150 मिनट के होंगे, एमसीक्यू टाइप जैसा आपको, और 0.25 का नेगेटिव मार्किंग होगा। और देखिए टोटल वैकेंसी का 5 गुना प्री में बुलाए जाएंगे, मैं आपको मेंस में बुलाए जाएंगे, और फिर उसके बाद आपको ये सारी चीजें। तो बहुत ही एक शानदार आप लोगों को जॉब है। पोस्ट प्रेफरेंस आप लोग देख सकते हैं, हालांकि पोस्ट प्रेफरेंस पे मैं सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। तो एग्जाम पैटर्न वगैरह सब कुछ हम लोग डिस्कस कर ही रहे हैं। सवाल है कि इसकी तैयारी कैसे करें, तो मैं आपको तैयारी के लिए सिंपल सा उड़ीसा के सभी एस्पिरेंट से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि please don't waste your time. आज आप लोग यहाँ पे Adda247 की एप्लीकेशंस पे जुड़िए। अगर आप इंग्लिश लैंग्वेज को समझ पाते हैं, देखो मैं आपको पहले भी बता रहा हूँ, कंटेंट हमारा पूरा इंग्लिश रहेगा, लेकिन लैंग्वेज इंग्लिश रहेगा, पढ़ाने का वोकल वोकल लैंग्वेज जो रहेगा पूरा का पूरा इसी तरह का रहेगा। तो आप आज ही Adda247 के ऑफिशियल ऐप पे विजिट करें और ऑल कोर्सेज में जा करके वेबसाइट पे ही कर सकते हैं आप लोग। गेट एंड इंजीनियरिंग में आप यहाँ पे देखिएगा, कहीं सर्च करोगे तो आपको मिल जाएगा OSSC JE। जैसे ही यहाँ पे सिविल का टारगेट बैच हमने प्लान कर दिया है, टेक और नॉन टेक दोनों का, टेक्निकल सेगमेंट का आपका है, ये देखिएगा सिविल टारगेटेड बैच है। प्राइस आपको बहुत ज्यादा नहीं है, मैं आपको बता रहा हूँ, 17 नवंबर से शुरू हो रहा है। और यहाँ पे देखिएगा जितने लोगों को कोर्स हाईलाइट में आपको बता दूं, टेक और नॉन टेक सब कुछ कवर किया जाएगा। और बाकी यहाँ पे 11,499 नहीं है, आप यहाँ पे कोड यूज कर सकते हैं वाई टू जीरो। देखिए मैं आपको बताऊं, हमारा मकसद है कि देश का हर एक बच्चा एजुकेशन को ले सके सही तरीके से। अब इसमें कोई अगर ये कहे कि कोर्स को क्या यार 400-500 घंटे के कोर्सेज को प्लान करके बेहतरीन तरीके से पढ़ा करके क्लियर तरीके से अगर दो हज़ार पच्चीस सौ रुपये आपसे ले भी रहे हैं तो टेक्निक क्या ले रहे हैं, नथिंग है आपके सिलेक्शंस के और सैलरी के बेसिस पे अगर देखा जाए एक मंथ की सैलरी भी तो नहीं ले रहे हैं। पूरी जिंदगी बनाने में हमने आप लोगों की मदद की है। तो अगर आप लोगों को रिक्वायरमेंट लगता है बेसिकली उड़ीसा के लोगों को, तो फटाफट जाकर के एनरोलमेंट करो और अपनी तैयारी 17 तारीख से पूरा करो। फर्स्ट कम फर्स्ट बेसिस पे है ये, तो मैक्सिमम लोग आप लोग इस कोर्सेज के एनरोल करो। पूरी टीम आप लोगों को सिविल इंजीनियरिंग की नॉन टेक्निकल की पढ़ाएगी, मजा आएगा, मैं आपको बता रहा हूँ, लिटरली मजा आने वाला है दोस्तों, ठीक है। तो thank you, bye bye, take care being the part of this sessions. और नोटिफिकेशन और ये बैच का मैं लिंक कोशिश करूंगा एप्लीकेशंस पे या वीडियो के नीचे कमेंट्स में या डिस्क्रिप्शन में, और सिविल टारगेट बैच वगैरह ये सब आपको प्रोवाइड करा, ठीक है। तो बाकी तो आप लोग देख लीजिएगा, और ये हमने नोटिफिकेशन से संबंधित सारी बातें हमने डिस्कस कर ही लिया है। और भी आप लोगों को कोई डाउट है तो आप पूछिएगा वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में। मैक्सिमम डाउट जिस सवाल पे आएंगे मैं आप लोगों को दे दूंगा, ठीक है। बाय।